हाई अवरीवन वेलकम तो पी-स-म क्लासिस तो हमें नुमेरिकल में गीवन है दिस्टेंस बिट्विन द इलेक्ट्रोन और प्रोटोन इन है और इनका जो सेपरेशन दिस्टेंस है वो हमें गीवन है 5.3 into 10 to power minus 11 meter ओके नेक्स्ट हमें गीवन है डिटर्माइन द मेगनिट्यूड ओफ द रेशो ऑफ इलेक्ट्रोस्टेटिक एंड ग्रेविटेशनल फोर्स बिट्वीन देम स्वाम एलेक्ट्रोस्टेटिक और ग्रेविटेशनल फोर्स को कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले हम जानते हैं इलेक्ट्रोस्टेटिक फोर्स जो की दो चार्जिस के बीच में वर्क करता है इसकी वैल्यू होती है वन अपन फोर पाई अपसाइलर नॉट क्यों की जगह पर क्या है इलेक्ट्रोन सो ई इंटू प्रोटोन की दूसरे चार्ज क्या है हमारा प्रोटोन वेल्यू हम लिख सकते हैं नाइन इंटू 10 टू पावर 9 इंटो फेचार्ज कितना होता है वन पॉइंट सिक्स इन टू टू पावर माइनस नाइन 0 12 पी पर चार्ज भी सेम होता है 1.6 इंटू 10 टू पावर माइनस 19 कुलाम डिवाइड जो डिस्टेंस हमें गीवन है 5.3 इंटू 10 टू पावर माइनस 11 मीटर ओके नेक्स्ट एफ ऑफ जी की वेल्यू हमें फाइंड करनी है या बोल सकते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स तो ग्रेविटेशनल फोर्स मास डिपेंडेंट होता है तो हम जो है इसकी वेल्यू लिग देते हैं मास ओफ एलेक्ट्रोन कितना है 9.1 इंटू 10 टू पावर माइनस 31 मास प्रोटोन 1.67 इंटू 10 टू पावर माइनस 27 एंड डिवैडेड बाई आर स्क्वेर होता है तो 5.3 इंटू 10 टू पावर माइनस 11 मीटर अब हमें फाइंड करना है रेशो किसका एफ इडिवाइड बाई एफ जी का यह जो वेल्यू होगी वह इक्वल हो जाएगी 9 इंटू 10 to power 9 into 1.6 into 10 to power minus 19 multiply 1.6 into 10 to power minus 19 divided by 5.3 into 10 to power minus 11 meter का whole square ओके यहां बे भी whole square होगा क्योंकि force जो है वो inversely proportional होता है square of distance के so f of g की value अब हम इसमें substitute कर देते हैं g की value हमें given है 6.67 into 10 to power minus 11 okay mass given है 9.1 into 10 to power minus 31 and 1.67 into 10 to power minus 27 और इसको हमें divide करना है कि से 5.3 into 10 to power minus 11 meter के square से हम देखो distance क्योंकि same है तो ये दोनों आपस में cancel हो जाएंगे okay so remaining portion हमारे पास f e divided by f g बचता है 9 into 1.6 into 1.6 और इस 10 को हम solve करेंगे तो यह हम मल जाएगा multiply 10 to power minus 29 divided by यहां से में मिल रहा 6.67 into 9.1 into 1.67 into अब आप इसको चेक करेंगे तो यह मिल जाएगा 10 to power minus 69 और यह आपकी mathematical value है इसको solve करने के बाद जो मेरे पास value आती है वह equal होगी 2.27 into 10 to power 39 k okay so यह ratio होगा electron और proton के बीच में electrostatic and gravitational force का जब उनके 20 separation distance of 5.3 into 10 to power minus 11 meter okay. Thanks to all of you. Have a nice day.